स्वागत है दोस्तों हमारे चनल पर फिर से एक नई कमाल की वीडियो में इस वीडियो में मैं आपको फेस्टोरी पहले की लगा रखी है वह हमें कहां पर देखने को मिलेगे और हम कैसे डिलीट उसे कर सकेंगे इसके बारे में आप जानने वाले हैं जानने के लिए आप स्टोरी आपने शेयर की होगी सारी स्टोरी आपको फेस्बुक के अंदर कहां पर देखने को मिल जाएगी वह साथ में आपको उसे डिलीट भी कर पाएंगे वह भी बड़ी आसानी के साथ इसके लिए मैं आपको फेस्बुक के अंदर एक सेटिंग आपको हमेशा के लिए करके रखनी पड़ेगी वह क्या है यह सब मैं आपको फेस्बुक के अंदर सेटिंग में इस वीडियो में बताने वाला हूं इसके लिए तो सबसे पहले आप अपने फेस्बुक को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद यहां पर अपनी प्रफाइल आइकन पर क्लिक करेंगे प्रफाइल आइकन पर क्लिक करने के बाद यह सेटिंग का ओइकन दिखरा होगा इसके उपर हम जाएंगे इसके उपर जाने के बाद फिर यहां से उपर की साइड स्क्रोल करेंगे स्क्रोल करते जाएंगे और स्क्रोल करने के बाद यहां पर एक्टिविटी लॉग जैसा क के बाद आप के सामने देखने को मिल जाएगी। इसके उपर tab करेंगे और अब देख सकते हैं। जब से조 आइड को अपनी create करे होंगे और अब तक दो सारी इस्टोरी यहाँ पर आपके प्होन के अंदर मिल जाएगी लेकिन यह कब होगी इसके लिए आर्काव यह वालिए सेटिंग है यह आपके फोन में अगर आफ होगी तो इसको ओन करके रखना जब यह ऐसे चीज़ आपके फोन में सेव हो पाएगी अगर यह ओफ रहेगी तो आपके फोन में यह स्टोरी शेव नहीं हो पाएगी और इस फीचर का आप मजा भी नहीं ले पाएंगे अब दोस्तों अब यहां पे आप यह जितनी भी इस्टोरी हैं आप इसे अब अपने प्रफाइल अपने यहां पर गैलरी में यहां से सीधे अपना यहां से डाउनलोड भी यहां से कर सकते हैं अब यहां से यहां से यह वाली इस्टोरी है मैं यहां से ओपन करता ह और उपन करने के बाद अब आप यहां पर उपर की साइध री डॉट देख सकते हैं इसके उपर किलिक करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर डिलीट को भी ऑप्सन आ रहा है और शेव वीडियो को भी ऑप्सन आ रहा है अगर यहां से आप शेव करेंगे तो कर देंगे और डिलिट कर देके बार यह आप देख सकते हैं यह स्टोरी हमारे फोन से यहां से हट गई अगर इसको हम यहां से सिलेक्ट करना चाहेंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यह हमारे से यहां से सिलेक्ट नहीं हो सकती है अभी ऐसा कोई ओप्सन नहीं है फेस्बुक में कि हम अपनी सारी स्टोरी को सेलेक्ट करके एक साथ डिलीट कर सकते हैं अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहां पर हम एक जैसे आपको डिलीट करके रिखाया ऐसे ही एक स्टोरी को सेलेक्ट करके ऐसे ही उम्याद से इसको हम डिलीट कर सकते हैं उमीद है द मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट कोपिक के साथ थैंक्यू फॉर वाचिंग